दोस्तों, इस चीज़ का प्रयोग अब अगर आप अपने गुलाब के पौधे में इस समय करते हैं तो आपके गुलाब के पौधे में भी अच्छी फ्लावरिंग होगी, क्योंकि इस समय जो अप्रैल का महीना स्टार्ट होने वाला है, इस समय गुलाब के पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है और उसमें फ्लावरिंग भी अच्छी होती है। तो इस समय अगर आप इस चीज़ का यूज कर लेंगे तो आपके गुलाब के पौधे में भी, जिस प्रकार से मेरे पौधे में देखिए फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रही है, आपके पौधे में भी उतनी अच्छी फ्लावरिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इस चीज़ का प्रयोग कैसे करना है मैं आपको पूरी वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले आप गुलाब के पौधे की केयर के बारे में जान लें कि गुलाब के पौधे में क्या केयर करनी है जिससे कि आपके पौधे में भी अच्छी फ्लावरिंग होगी। तो आप वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अप्रैल का महीना आते ही गुलाब के पौधे में जो है बहार स्टार्ट हो जाती है, इसमें जो है फ्लावरिंग अच्छी होनी स्टार्ट हो जाती है। तो गुलाब का पौधा जो एक ऐसा पौधा होता है जो हर कोई अपने गार्डन में लगाता है। तो इस समय आप नर्सरी से कोई अगर पौधा ला रहे हैं तो आप इस समय ला सकते हैं गुलाब का पौधा, और उसकी केयर कैसे करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप जब गुलाब का पौधा लगाते हैं तो उसके लिए आप गमला जो यूज करते हैं उसको कम से कम बारह से चौदह इंच का गमला यूज करिए, क्योंकि नर्सरी से जो पौधा लाते हैं आप वो छोटे से पॉट में लगा होता है और उसमें एक दो फूल या एक दो कलियां आए रहती हैं। तो अगर आप उसको अगर बड़े पॉट में लगाएंगे तो अच्छी फ्लावरिंग होगी। ये देखिए मैंने दो तीन पौधे जो लगा रखे हैं, देखिए इसमें फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रही है और ये बड़े पॉट में लगा रखी है। एक पौधा जो है थोड़ा छोटे पॉट में है, बाकी जो है बारह इंच से ऊपर का पॉट है। उसके बाद देखिए मेरे गुलाब के पौधे में देखिए कितनी कलियां आ रही हैं, ये इसमें जो है फूल भी काफी मात्रा में आ रहे हैं। तो इसमें जो फूल लेने की जो टिप है, मैंने इसकी प्रूनिंग जो है डेढ़ महीने एक डेढ़ महीने पहले कर ली थी। उसके बाद इसमें नई ग्रोथ स्टार्ट हुई और इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। ये देखिए इसमें कलियां कितनी आ रही हैं, एक ब्रांच से कम से कम पाँच छह कलियां आ रही हैं। ये देखिए कलियां बहुत आ रही हैं इसमें। इस प्रकार से अगर आप प्रूनिंग कर देंगे टाइम से इसकी तो उसमें कलियां आनी स्टार्ट हो जाएंगी। अगर इस समय भी आपने अगर प्रूनिंग नहीं करी है तो अभी भी कर सकते हैं आप, एक डेढ़ महीने में उसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। गुलाब का पौधा जो है केयर बहुत मांगता है, इसमें जो है खाद की मात्रा भी अच्छी होनी चाहिए। जब आप पौधे को रिपोर्ट करते हैं या नर्सरी से लाकर या आपने पौधा गमले में लगा रखा है, जमीन में लगा होता है तब तो उसमें ज़्यादा खाद की जरूरत नहीं होती है, लेकिन अगर आप गमले में लगा रहे हैं तो उसमें केयर की जरूरत बहुत होती है। इसमें देखिए जो मिट्टी होती है इसमें हल्का मॉइस्चर बने रहना चाहिए। मिट्टी में मॉइस्चर रहेगा तभी फूल अच्छे खिलेंगे इसमें। अगर आप मिट्टी में मॉइस्चर नहीं देंगे, अगर सूखा रहेगा एक दो दिन अगर आप पानी नहीं डालेंगे तो इसमें फ्लावरिंग अच्छी नहीं होगी, जो कलियां बन रही हैं वो भी खिल नहीं पाएंगी अच्छे से। तो मिट्टी में मॉइस्चर अच्छा होना चाहिए और खाद की मात्रा भरपूर चाहिए। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम के लिए आप गोबर की खाद का यूज कर सकते हैं।
ये देखिए, मैंने इसमें गोबर की खाद बहुत डाल रखी है। गोबर की खाद का यूज कर सकते हैं। और अगर इस समय आप इसमें जो मैं खाद बता रहा था आपको स्टार्टिंग में, अगर उसका यूज कर लेंगे तो आपके पौधे में फ्लावरिंग अच्छी होगी। वो जो खाद है वो फ्री की खाद है। देखिए ये ये है चाय पत्ती। चाय पत्ती जो होती है आप यूज करते हैं, उसके बाद उसको धोकर सुखा लीजिए इस तरीके से, बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए। और अपने पौधे की मिट्टी में इस तरीके से इसको डाल दीजिए। इसको ज़्यादा यूज भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। आप बिल्कुल ड्राई करके इसको इस तरीके से मिट्टी में डाल के अपनी मिट्टी को हल्का सा इसमें मिला दीजिए इस तरीके से। हर आठ दस दिन में इसको देते रहेंगे पौधे में और उसमें पानी डालेंगे। उसके बाद इसमें जो चाय पत्ती में पोटेशियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिससे कि फ्लावरिंग अच्छी होती है। पौधे में जो कलियां हैं वो पूरी खिलती हैं। देखिए ये पूरा फूल फूल खिला हुआ है। तो इस तरीके से आप पौधे में जो चाय पत्ती का यूज करेंगे और इसमें गोबर की खाद का यूज करेंगे तो इसमें फ्लावरिंग अच्छी होगी। और जो जितने भी जो डाई बैग, जितनी भी इसमें ब्रांचेज होती हैं डाई बैग, उनको आप कट करते रहिए बीच बीच में। और जो फूल खिलते रहते हैं और खिलने के बाद जब मुरझा जाते हैं उसके बाद आप उनको निकाल दीजिए, तो उसके बाद उसमें नई ब्रांच आएगी तो उससे आपकी फ्लावरिंग अच्छी होगी। और इसको पूरे दिन की धूप में रखिए। और जब भी आप गुलाब के पौधे में पानी देते हैं तो उसमें शावर के थ्रू पानी दीजिए। शावर से पूरा नहला दीजिए इसको बढ़िया से, क्योंकि गुलाब का पौधा जो होता है सफाई बहुत मांगता है। इसको नहला देंगे बढ़िया से तो इसमें डेली जब भी आप पानी देते हैं तो इसको अच्छे से नहला देंगे तो इसमें फ्लावरिंग अच्छी होगी। देखिए इस प्रकार से आपके पौधे में भी खूब सारे फ्लावर खिलेंगे। ये मेरा एक इंग्लिश रोज का प्लांट है। देखिए इसमें भी कलियां खूब आ रही हैं, एक ही ब्रांच से तीन चार कलियां आ रही हैं और फूल भी खिल रहे हैं। देखिए तो इस प्रकार से आप गुलाब के पौधे की केयर करेंगे तो आपके पौधे में भी अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी।